Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ पोंचे का एक नया डिज़ाइन। तो मैंने पोंचे को तैयार कर लिया है, उसके दोनों तरफ सिलाई लगा ली है। पोंचे की जो चौड़ाई है वो तीन इंच रखी है और इसकी जो लंबाई है वो तेरह इंच है तो तेरह का हमें आधा लेना है। तो साढ़े छः इंच पे मैं यहाँ पे निशान लगा रही हूँ। और अब हमें यहाँ से बिल्कुल इसके सेंटर में से हमें दोनों तरफ चार चार इंच पे निशान लगाना है। नीचे की तरफ हमें चार चार इंच पे निशान लगाने हैं। तो अब जो बीच की हमारी लाइन है, यहाँ से हमें डेढ़ इंच के लगभग निशान लगाना है तो हम इसे पूरा डेढ़ इंच ही ले लेंगे। तो अब यहाँ से हमें जो हमने चार इंच पे निशान लगाया था उसे अच्छे से मिला लेंगे दोनों को, और ऐसे ही हम दूसरी तरफ भी मिला लेंगे इन्हें। तो देखिए मैंने दोनों तरफ इन्हें मिला लिया है अच्छे से। अब दूसरी तरफ से मैंने डिज़ाइन ड्रॉ करना शुरू किया है। तो ये वीडियो में थोड़ा अच्छे से नहीं दिख रहा है, तो ये थोड़ा आगे आएगा तो मैं आपको दिखा दूँगी अच्छे से। तो देखिए मैंने इस तरीके से पत्तियाँ बनानी शुरू की हैं। यहाँ पे एक फ्लावर बनाऊँगी। यहाँ से फिर हमें इस तरीके से डिज़ाइन ड्रॉ करना है। यहाँ से पत्तियाँ बनाएंगे, फिर एक फ्लावर बनाएंगे। रोज़ फ्लावर बनाना है। मैं काफ़ी दिनों के बाद ये रोज़ फ्लावर वाला poncha design बना रही हूँ। और फाइनली हमारा जो डिज़ाइन है वो कंप्लीट हो गया है। तो आप देख सकते हैं। तो मैंने कहाँ से इसे शुरू किया था। अब यहाँ से बिल्कुल इसके नज़दीक से एक पैर का मार्जिन देते हुए हमें दूसरा हमारा जो निशान है वो लगाएंगे। और अब इनके बीच में हमें इस तरीके से निशान लगाने हैं। तो हम इसे इंची टेप के हिसाब से लगाएंगे, तो हमें आधा आधा इंच पे निशान लगाना है। और अब इन्हें ऊपर की तरफ मिला देंगे। ऐसे ही हमें दूसरी तरफ भी निशान लगा लेने हैं। अब हमने जो साइड वाले लाइनें हैं वो भी बना ली हैं और इसके ऊपर की तरफ हमें दो लाइनें इस तरीके से गोलाई में बनानी है। तो आप देख सकते हैं। अब इन पे हम सिलाई देंगे। तो सबसे पहले हमने जो ये लाइनिंग बनाई है इन पे हम सिलाई देंगे। और उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और वीडियो अगर अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अगर आपको इसमें कुछ भी प्रॉब्लम है या कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप हमें डायरेक्ट मैसेज कीजिए, कमेंट कीजिए, हमारी इंस्टा आईडी पे मैसेज कीजिए और इंस्टा आईडी है वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। तो देखिए मैंने इसके बीच के बॉक्सेस भी तैयार कर लिए हैं, जिस जो हमने ड्रॉ किए थे उन पे मैंने सिलाई लगा ली है। अब हमारा जो ऊपर का डिज़ाइन था उसे मैं तैयार कर रही हूँ।
तो देखिए जैसे जैसे हमने निशान बनाए थे वैसे वैसे ही हमें इन पे सिलाई देनी है। तो देखिए कितनी अच्छी हमारी सिलाई इन पे लग रही है। ये थोड़ा डार्क कपड़ा है, इस पर थोड़ा अच्छे से नहीं दिखाई दे रहा है। अगर आप इससे लाइट कपड़े पे बनाएंगे तो ये बहुत अच्छा लगेगा। लाइट कलर का जो कपड़ा होता है जैसे येलो, लाइट पिंक, उन पे बहुत अच्छे से बनता है ये। तो देखिए हमने तैयार कर लिया। ऐसे ही हमें आगे की तरफ सभी को तैयार कर लेना है। तो देखिए हमने सभी को अच्छे से तैयार कर लिया है। हमारा पोंचा पूरी तरीके से बन के तैयार हो गया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, प्लीज़ कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा। आप भी ट्राई कीजिए। Thank you for watching.